मध्य प्रदेश में Narmada नदी के शांत तट पर बसा maheshwar किला इस क्षेत्र के समृद्धि इतिहास और संस्कृति का एक कलात्मक प्रमाण है। अपनी अनूठी वास्तुकला और ऐतिहासिक किस्सों के साथ यह राजसी किला भारत की सबसे सम्मानित महिला शासकों में से एक रानी Ahilyabai Holkar के जीवन और विरासत की एक अनूठी झलक पेश करता है। खरगोन जिले में Narmada नदी के तट पर बसा maheshwar एक सुंदर शहर है जो इंदौर से 90 किलोमीटर की दूर स्थित रामायण काल में maheshwar और माहिष्मती के नाम से जाना जाता था। पौराणिक कथाओं के अनुसार यह नगर राजा शस्त्र अर्जुन शस्त्र बहु की राजधानी थी, जिसने रावण को हराया था। maheshwar कालांतर में होलकर साम्राज्य की राजधानी रहा। देवी होलकर के शासनकाल के समय बनाया गया। यहाँ के घाट बेहद ही सुंदर हैं, जिनका प्रतिबिंब मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कहलाने वाली नदी माँ Narmada में साफ नजर आता है। यहाँ पर अत्यंत का, कलात्मक मंदिर भी स्थित हैं। आज हम जानेंगे देवी Ahilyabai Holkar के किले से जुड़ी कुछ प्रमुख बातें। maheshwar में शस्त्र बाहु और रावण की पौराणिक कथा का वर्णन है, जिसमें शस्त्र बाहु जिन्हें भगवान दत्तात्रेय द्वारा आशीर्वाद के रूप में हजार भुजा वाले राजा होने का गौरव प्राप्त था और शक्तिशाली राक्षस राजा रावण ने बीच भयंकर मुठभेड़ की कहानी मिलती है। Narmada नदी के किनारे रावण का ध्यान तब भंग हुआ जब शस्त्र बाहु ने नदी का प्रभाव रोक दिया, जिससे दोनों के बीच जोरदार संघर्ष हुआ और शस्त्र बाहु की दिव्य शक्ति के रावण को परास्त कर दिया। यह कहानी जो maheshwar के ऐतिहासिक और आध्यात्मिक महत्व को समर्पित बनाती है। maheshwar किला, जिसे अहिल्या किला भी कहा जाता है, रानी Ahilyabai के निवास और प्रशासनिक मुख्यालय के रूप में कार्य करता था। किले की भव्य दीवारें, सुंदर बरामदे और जटिल नक्काशीदार विशाल द्वार मराठा वास्तुकला की भव्यता को दर्शाते हैं। जब आप इसके गलियारों से गुजरते हैं तो आप अतीत की गूंज सुन सकते हैं, जहां रानी Ahilyabai ने एक बार दरबार लगाया था और ऐसे निर्णय लिए थे जिन्होंने उनके राज्य की नियति को आकार दिया था। किले के अंदरूनी हिस्से में होलकर राजवंश की कलाकृतियों को प्रदर्शित करने वाला एक संग्रहालय भी स्थित है, जिसमें शाही वस्त्र, हथियार और पांडुलिपियां शामिल हैं। मुख्य आकर्षणों में से एक यहाँ का अहिलेश्वर विश्रालय है, जो भगवान शिव और को समर्पित एक सुंदर मंदिर है, जिसे रानी ने स्वयं बनाया था। किला Narmada नदी के आश्चर्यजनक दृश्य भी प्रस्तुत करता है, खासकर सूर्योदय और सूर्यास्त के दौरान। ये मेरी बताई वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।